वेल्कम टू रेंडम फेक्ट से वियादव इस बीडियो में आप जानेगे कैंसर के मरीज के बाल क्यों जढते हैं घड़े में रखा पानी ठंड़ा कैसे हो जाता है इसी तरीके के रेंड़म फेक्ट जानने के लिए इस बीडियो के अंद तक बने रहें तो बिना किसी देरी के साथ सुरू करते हैं आज के random fact के अध्याय को Fact No.1 आज कल जो हम लोग phone लेते हैं उनकी camera quality जरूर चेक करते हैं कि यह camera कितने megapixel का है तो हम लोगों के दमाग में यह जरूर आया होगा बहुत बार कि हमारी आँख कितने megapixel की है आपके नोकलेज के लिए बता देता हूं कि हमारी आँख जो होती है वो 546 megapixel की होती है Fact No.2 जैसा कि हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि एक दिन 24 घंटे का होता है लेकिन ऐसा नहीं है एक दिन होता है 30 घंटे 56 मिनट 4 सेकिंड का Fact No.3 हम सभी लोकों के घर पे सीसा होता है mirror तो आपको पता है कि mirror का जो सीसा होता है उसका color क्या होता है तो मैं बता देता हूं कि उसका color green होता है Fact No.4 आपको पता है कि book का full form क्या होता है तो मैं आपकी knowledge के लिए पता दूँ कि book का full form होता है Big Ocean of Knowledge Fact No.5 आपको पता होगा कि rat means भी चुगा होता है और mouse means भी चुगा होता है अच्छा इस दोनों में फरक क्या है तो यह देखो rat जो होता है वो बड़ा वाला चुगा होता है और mouse जो होता है वो छोटा वाला चुगा होता है फेक्ट नमर 6 जैसा कि हम लोगों को पता है कि हमारी बॉडी में सबसे छोटी हड़ी कान की होती है तो आखिर कितनी छोटी होती है तो आप मेरी वीडियो में देखो कितनी छोटी है और ये ऐक उंगली के उपार रखी है देखो Fact नमर 7 क्या आपको पता हैं केंसर के मरीज के बाल एस बजय से बाल जड़ जाते हैं फैक्ट नमर एट यह जो कौला नाम की जीव होते हैं वो बहुत सैथान टाइप के होते हैं बहुत फुदकू टाइप के जो इदर से उदर डोलते रहते हैं और इनका जब बेट नापना होता है तो साइनटेस्ट को यह करना पड़ता है यह दो को इस टाइप का बेटिंग स्केल पे इस टाइप का रख देते हैं फिर वो आके इस पे बैठ जाते हैं क्योंकि उन लोगों को इस पे बैठना बहुत पसंद होता है दुनिया का सबसे खतरनाक जहर पोलोनोमियन है जिसकी एक ग्राम से ही पाँच करोड लोगों की मौत हो सकती है मटके में रखा पानी ठंडा कैसे होता है तो आज मैं इसकी बारे मैं आपको नौलिज दूँगा और मैं पता हूँगा जो मटका होता है इसमें बहुत छोटे-छोटे छेद होते हैं जो हम लोगों को नौर्मल आखों से नहीं दिखेंगे और उस छेदों से पानी बाहर निकलता है और पूरी मटके को भिंगा लेता है और जब भीन जाता है जो बाहर की हवा लगती है उसमें तो उसमें एव Heilation होता है पानी जब भाब बनके उड़ जाता है और जो भाब बनने के लिए energy मटके से लेगा तो वो मटके से लेगा जो मटके में जो गर्मी होगी वो बाहर निकल जाएगी और इसी तरीके के दीरे दीरे पानी ठंडा होता रहता है जितनी ज्यादा गर्मी होगी उतना ही मटके का पा करें. Thank you.